आप सबका स्वागत है हमारे यूटूब चनल चाया मिस्रा की रसोई में तो आज बहुत टेस्टी यम्मी से छोले बनाने जा रहा है क्योंकि हमारे बच्चे को छोले खाने का मन था तो बस वही बना रहा है तो उसी की रेस्पी आपके साथ सेयर करेंगे तो दिए बड़ी ल कॉटन का ही लीजिएगा इस काम में और यह मत सोचिएगा कि ब्लू कलर का है तो इसमें ब्लू कलर शुटेगा ऐसा कुछ नहीं है कलर नहीं छोड़ेगा तो इसमें 5-6 सीटियां लगाएंगे और बढ़िया से बॉयल कर लेंगे देख सकते हो यह देखिए तो चलिए आप ओपन करके देखते हैं 5-6 सीटियां हो चुकी है अब इसे हम ओपन कर रहा है और यह देखिए कितने बढ़िया सा कलर आया है कितना बढ़िया सा निकल कर आया है एक बात और गाइस दाल चीनी बताना भूल रहते हैं इसमें दाल चीनी भी एट करी थी आप क्या करेंगे हम साबुट जो मसाले हैं जैसे इलाइची है इलाइची के दाने निकाल कर डाल दियें तेज पता हटा देंगे और जो उसकी दाल चीनी का टुकड़ा था वह भी अटा देंगे और देखिए छोले देख सकते हो आप कितने यम्मी कलर के दिख रहा है और सबसे अच्छी बात ह जैते है अबना फैन और देखिए लशन और प्याज का हमने पेस बना लिया है तो दो मीडियम साइज के ली ले लिया थे और पांच से छे करी ले ले ली थी जिनकोंने पीस लिया था और दो तमाटर की प्यूरी बना ली है अब देखिए लाइट का स्वाश रहता है इस आप अपनी साब से ले लिए जिए गाद रख इसली तो कि आपको दिखाते हैं तो इसले एक इंच चप्चेक प्ची में डालें या फिर आप प्याज में डालने ख्वत नहीं को यह देखे इस तरह से यह देख सकते हैं तो यह देखिए वाइस छोले और भटोरे बच्चे का खाने का मन था तो हमने बनाते हैं और आपके साथ भी सेहर करते हैं छोले की रेस्पी तो यह देखिए बहुत ईजी तरीके से आप बना करके तयार कर सकते हो अब इसमें डाल देंगे मस्टर्ड ओयल इसमें डाल दिया तो यह देखिए अपनी सब्सक्राइब दाल दिया एक स्पून जीरा इसे परिया सच्टकने देंगे अच्छे से अगर आप मस्टर्ड ओयल में खाना बनाते हो नहीं तो अच्छे से उसे पकाना बहुत जरूरी है अब यह देख सकते हैं आप इसमें प् प्याज का भूना होना बहुत जरूरी है यानि बढ़िया से गोल्डन फ्राई होना चाहिए प्याज को अगर आपको प्याज चीपक नहीं तो थोड़ा सा पानी भी आड़ कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है अब यह देखिए इस तरह से हम पकाएंगे प्याज को आपने बार यह देख सकते हैं कि एक श्पून और अब आलें हल्दी पाउडर थोड़ी सी खम रखेंगे बहुत ज्यादा नहीं रखेंगे एक से एक श्पून से आदी स्पून तक रखेंगे पस इस से ज्यादा नहीं रखने वाले हैं अब देखिए अच्छे से इसको भी भूना है अ तो इसका लिंक हम आई बटन में देंगे थोड़ा सा पानी एड़ कर दिया है जिसे कि हमारे मसाले जले नहीं और बढ़ा से भून कराएं आप देख सकते हो दीमी दीमी आज पर इसे हमें पकाना है तो लगबक 20 मिनट हो चुके हैं हमको पकाते हुए अब इसमें कस्तूरी मे नहीं जो अपांधोरल नहीं डाला जासता है उसको को अच्छे ओन न कर ना आजाए तब तक इसे भून ना है अप देख सकते हो सानस में इसमें पड़ा आंटाई के तमची जो पर पर इख । शोले को सब्सक्रीन दकνे अच्छो्त स्वाजनी तुकि एप स्वाइब टाली को इस तरह से आप देख सकते हैं यहाद में इसमें हम क्या करेंगे कि हम अपने हिसाब कि अगर पानी स्पास कle तो आप अच्छे से कर सकते हो कोई कर नहीं है पानी कम था अब देखे एक बात और वाइस यह तो वाइल्ड छोले हैं हमारे तो इन्हें जाधा वाइल नहीं करना पड़े हैं फिर भी हमने इसको दो सीटियां लगा देनी है जैसे कि मसाले बढ़िया छोले में अंदर तक चल हुए आप देखिए यह देखिए बहुत अमेजिंग है जैसे जो धाबा और रिस्टोरेंट में मिलती है सब्जी उसे के अकॉर्डिंग थी हमारे बच्चे ने बहुत पसंद करी सब्जी को और बहुत अच्छे से खाया चोले देखिए कितने अच्छे से कुक हुए है तो हम डाल देंगे यहां पर यह देख सकते हैं तो इसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदेगे आप देख लीजेगा या फिर इंडे स्क्रीन में देदेंगे छोले मसाले की रेस्पी आप आराम से देख लीजेगा उसके बाद आप यह देखिए तो वीडियो पसंदायो लाइक शस्क्राइब और शेयर मिलते हैं नेक्स दे नेक्स वीडियो